आज के video में हम जानेंगे antiemetics injection के बारे में, यानी ऐसे इंजेक्शन के बारे में जो नोजिया और वोमिटिंग को कंट्रोल करते हैं। तो कंप्लीट जानकारी लेंगे इन इंजेक्शन के बारे में, साथ ही साथ इन इंजेक्शन के फेमस ब्रांड और इनकी डोज, साइड प्रिकॉशंस, ये सभी बातें आज हम इस video में क्लियर करेंगे। तो video का आप एंड तक जरूर देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे मेटोक्लोप्रामाइड इंजेक्शन के बारे में। इसका जो ब्रांड होता है वो आपको पेरिनॉर्म या वेगलान नाम से मिल जाएगा। इसके अलावा भी अगर आपको एंटीमेटिक्स कोई अच्छा इंजेक्शन मिलता है तो आप उसे भी ट्राई कर सकते हैं। और ये टू एम एल का इंजेक्शन होता है और टेन एम एल की इसकी वायल भी आती है। पेरिनॉर्म जो है वो आपको टू एम एल का इंजेक्शन और टेन एम एल की वायल मिल जाएगी। अब हम जानेंगे इस इंजेक्शन के बेनिफिट के बारे में। मेटोक्लोप्रामाइड इंजेक्शन को नोजिया और वॉमिटिंग हो जाने पर यूज़ किया जाता है। किसी पर्सन को उल्टी लगती है, जी मचलाता है, motion sickness, heartburn, indigestion मतलब बदहजमी या उबकाई सी आती है, अपच, फूड पाइप में खाना जो है वो ऊपर की तरफ को आता है जिसकी वजह से चेस्ट पेन होने लगता है। इस तरह की कंडीशन में इस इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। नोजिया और वॉमिटिंग को कंट्रोल करने में इस इंजेक्शन का बहुत इफेक्टिव रिजल्ट होता है और इस इंजेक्शन को आईवी और आईएम दोनों रूट से लगा सकते हैं। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट। अब हम जान लेते हैं इसके प्रिकॉशंस, यानी इस इंजेक्शन को लगाने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर कोई पेशेंट लीवर से रिलेटेड है या फिर कोई किडनी से रिलेटेड है या फिर कोई ब्रेस्ट फीडिंग लेडी है या कोई प्रेग्नेंट लेडी, तो ऐसी सभी कंडीशन में इस इंजेक्शन को डॉक्टर से कंसल्ट करके ही यूज़ करें। ऐसी कंडीशन में साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। ऐसी कंडीशन में आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर ले और उसके बाद यूज़ करें। और इस इंजेक्शन को आप ओवरडोज में ना लें, बल्कि कोई भी इंजेक्शन हो उस इंजेक्शन को आप या कोई भी मेडिसिन है ओवरडोज में ना लें और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर ले। तो ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब हम जानेंगे साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो फटीग, वीकनेस, इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को देखने को मिल सकता है। अब हम जानेंगे ओंडानसेट्रॉन इंजेक्शन के बारे में। ये भी बहुत फेमस इंजेक्शन है जो आपको सभी जगह इजीली मिल जाएगा। और उसके फेमस ब्रांड की बात करें तो इसमें आपको वोमिकाइंड और एमसेट इंजेक्शन मिल जाएगा। ये इसके फेमस पॉपुलर ब्रांड है जो आपको सभी जगह इजीली मिल जाएंगे। और इसके प्रिकॉशंस की बात करें तो अगर कोई हार्ट से रिलेटेड कोई पेशेंट है या फिर लीवर से रिलेटेड कोई पेशेंट है तो ऐसी कंडीशन में इस इंजेक्शन को ना लगाने की सलाह दी जाती है। ऐसी कंडीशन में डॉक्टर से कंसल्ट करके यूज़ करें। इसके अलावा प्रेगनेंसी में आप इसको लगा सकते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग में भी डॉक्टर से कंसल्ट करके लगा सकते हैं और बच्चे बड़े सभी को इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। बाकी इस इंजेक्शन को भी आप ओवरडोज में ना लें और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर लें।
तो ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब हम जानेंगे साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो इंजेक्शन साइड पेन, यानी जहाँ पे इंजेक्शन लगा है वहाँ पे थोड़ा पेन हो सकता है, पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, डायरिया हो सकता है, फटीग, हेडेक, इस तरह का साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को देखने को मिल सकता है जो कि एक दो दिन में ठीक हो जाते हैं। अब हम जानेंगे बहुत ज़्यादा पावरफुल ग्रैनिसेट्रॉन इंजेक्शन के बारे में। ये बहुत पावरफुल इंजेक्शन है जो कि बहुत अच्छा काम करता है। ये एक लॉन्ग एक्टिंग इंजेक्शन है। ये आपको वन एम जी में देखने को मिल जाएगा और उसका जो पॉपुलर ब्रांड होता है वो आपको ग्रैंडम नाम से मिल जाएगा। ग्रैंडम इसका पॉपुलर ब्रांड होता है। और इसके बेनिफिट्स की बात करें तो ग्रैनिसेट्रॉन इंजेक्शन को हैवी नोजिया वोमिटिंग हो जाने पर यूज़ किया जाता है। पेशेंट को किसी भी कारण से बहुत ज़्यादा वोमिटिंग हो रही है तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। लाइक कैंसर कीमोथेरेपी, इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा वोमिटिंग होती है। आफ्टर सर्जरी, सर्जरी के बाद भी बहुत ज़्यादा वोमिटिंग होती है, तो ऐसी कंडीशन में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। यानी पेशेंट को किसी भी कारण से बहुत ज़्यादा वोमिटिंग हो रही है या फिर बहुत ज़्यादा जी मिचला रहा है, जिसे नोजिया बोलते हैं, तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। इस इंजेक्शन का वोमिकाइंड और एमसेट इंजेक्शन से भी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। वैसे तो अगर किसी पेशेंट को नोजिया वोमिटिंग हो रही है तो ये वोमिकाइंड इंजेक्शन ही ठीक कर देते हैं, यानी ओंडानसेट्रॉन इंजेक्शन ही ठीक कर देता है। लेकिन अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा वोमिटिंग हो रही है और ये ओंडानसेट्रॉन इंजेक्शन है इससे भी ठीक नहीं हो रही है, तो उसके बाद इस इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। ये बहुत पावरफुल इंजेक्शन है जो कि नोजिया वोमिटिंग को इजी तरीके से कंट्रोल कर देता है। और इसकी डोज की बात को आईवी यूज़ किया जाता है, आईएम नहीं, ओनली आईवी इस इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। और इसके प्रिकॉशंस की बात करें तो इस इंजेक्शन को भी अगर कोई हार्ट या लीवर से रिलेटेड पेशेंट है, ऐसी कंडीशन में ना लगाने की सलाह दी जाती है। और इसे भी आप ओवरडोज में ना लें और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर लें। तो ये हैं इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब हम जानेंगे इसके भी कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो वही same injection site pain, constipation, diarrhoea, headache, weakness और इंसोम्निया भी हो सकता है। इस इंजेक्शन से किसी किसी पेशेंट को इंसोम्निया की भी प्रॉब्लम हो सकती है जो कि एक दो दिन में ठीक हो जाती है। दोस्तों, आज हमने जाना antiemetics injection के बारे में। उम्मीद करता हूँ ये video आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।